एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पंचानवे, पीएम मोदी पर इतना गुस्सा, सीनियर सिटीजन बोले पचानवे मिनिमम पेंशन पर अठहत्तर लाख पेंशनर्स की उम्मीदें खत्म। ईपीएस पचानवे न्यूनतम पेंशन एक हजार से बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग। कई बार बजट की कॉपी पढ़ने के बाद सारी उम्मीदें खो रहे पेंशन भोगी। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ अब तक ईपीएस पचानवे न्यूनतम पेंशन, ईपीएस पचानवे मिनिमम पेंशन को लेकर पेंशन भोगी, पेंशनर बोल रहे थे। लेकिन पेंशनर्स के रडार पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन भी आ गई हैं। सोशल मीडिया सोशल मीडिया पर EPFO EPFO के साथ सरकार पर जमकर हमला बोला जा रहा है। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे, एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पंचानवे के तहत एक हजार रुपये न्यूनतम पेंशन की राशि को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग की जा रही है। ईपीएस पचानवे पेंशन राष्ट्रीय संघर्ष समिति, ईपीएस पचानवे पेंशन राष्ट्रीय संघर्ष समिति का आंदोलन जारी है। केंद्रीय बजट में कोई घोषणा नहीं होने से देश के 78 लाख पेंशनर्स की आवाज़ सोशल मीडिया पर सुनाई दे रही है। पेंशनर्स मोनीश गुहा ने मार्मिक पोस्ट किया। लिखा, मुझे पता है कि हम सभी बजट के नतीजों से परेशान और निराश हैं। यह बजट युवा केंद्रित है। शायद सरकार को बुजुर्गों के कल्याण में कोई दिलचस्पी नहीं है। ऐसा लगता है कि हम सरकार के प्रति दायित्व हैं। अब मेरी चिंता यह है कि क्या प्रधानमंत्री हमारे प्रति दयालु और विचारशील होंगे, क्योंकि हमारे नेताओं से दो बार मिलने और कुछ अच्छा करने का आश्वासन देने के बाद भी उन्होंने कुछ नहीं किया। मैं सारी उम्मीदें खो रहा हूँ। ईपीएस पेंशन बढ़ाने और उन्हें भुखमरी से बचाने। पोस्ट पर कमेंट करते हुए पेंशन भोगी कौशल उप्पल लिखते हैं कि यह संदिग्ध लगता है कि क्या मोदी ने एनएसी टीम को ईपीएस पेंशन बढ़ाने का आश्वासन दिया था। मुझे लगता है कि मोदी ने कहा होगा कि वे इस मामले को देखेंगे और आश्वासन नहीं दिया। आंदोलन करने वाले नेताओं से मांग रहे जवाब।
केवल एनएसी टीम ही स्पष्ट कर सकती है। यदि प्रधानमंत्री ने हमारी टीम को आश्वासन दिया था तो फिर से प्रधानमंत्री से संपर्क किया जा सकता है और उन्हें उनके वादे की याद दिलाई जा सकती है और उनसे अपने वादे को पूरा करने, ईपीएस पेंशन, ईपीएस पेंशन बढ़ाने और उन्हें भुखमरी से बचाने के लिए कहा जा सकता है। ईपीएस पचानवे पेंशनर्स को बड़ा झटका। आंखों में आंसू और जुबां पर सरकार को कोसने वाले शब्द। अठहत्तर लाख पेंशन भोगी सातवें बजट से हुए निराश। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के सातवें बजट से अठहत्तर लाख पेंशन भोगी निराश हैं। EPFO पेंशनर्स का दावा है कि उनका संघर्ष बेनतीजा रहा और सरकार उनकी पेंशन सुधारने में विफल रही। सोशल मीडिया पर नाराजगी और धार्मिक आस्था दिखी। भारत के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा प्रस्तुत सातवें बजट का इंतजार देश के करीब अठहत्तर लाख पेंशन भोगियों ने बड़ी उत्सुकता से किया था। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के पेंशनर्स को उम्मीद थी कि इस बजट में उनके लिए कुछ विशेष प्रावधान किए जाएंगे, लेकिन बजट भाषण के बाद उनकी निराशा और हताशा साफ झलकने लगी। पेंशनर्स की प्रतिक्रिया। पेंशन भोगी जस्टिन स्टैनिस्लॉस ने अपने गुस्से और निराशा को सोशल मीडिया पर व्यक्त करते हुए लिखा, सीबीटी में अब कुछ नहीं है, बस कुछ नहीं है। अब कहां से उम्मीद करें? दस साल से संघर्ष ही संघर्ष, कोई नतीजा नहीं, फिर भी हम मरते दम तक संघर्ष करेंगे। उनके इस बयान से साफ है कि पेंशनर्स का धैर्य अब जवाब दे रहा है और वे लगातार संघर्ष करते आ रहे हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पेंशनर्स के एडमिन मोनीश गुहा भी काफी निराश हैं। उन्होंने लिखा, उम्मीद है और मुझे यकीन है कि कोई भी हमारे कंधे पर बंदूक रखकर अपना राजनीतिक कैरियर नहीं बना रहा है। यह बयान पेंशनर्स के बीच बढ़ती असंतोष और निराशा को स्पष्ट रूप से दर्शाता है। पेंशनर्स की आर्थिक स्थिति। पेंशन भोगियों की आर्थिक स्थिति पर प्रकाश डालते हुए एक पेंशनर ने कहा, ईपीएफ विभाग द्वारा एकत्रित अंशदान और उस पर मिलने वाला ब्याज ही एमपी, एमएलए, मंत्री और उनके नीचे के कर्मचारियों को प्रतिमाह एक दो सात शून्य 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 रुपये देता है, जो उनके वेतन से कोई योगदान नहीं देते हैं। यह स्थिति पेंशन भोगियों के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि वे अपने पूरे जीवन की कमाई का एक हिस्सा इस फंड में योगदान करते हैं और फिर भी उन्हें उचित पेंशन नहीं मिल पाती है। हर पाँच साल के कार्यकाल में वे पेंशन के रूप में कई लाख कमा रहे हैं और यह आजीवन चलता रहेगा। इसलिए वे पुराने ईपीएफ पेंशनर्स को पेंशन देने के लिए कभी सहमत नहीं होते हैं। इस परिस्थिति से पेंशन भोगियों में आक्रोश और हताशा का माहौल बन गया है।
धार्मिक आस्था और उम्मीदें। पेंशनर्स की इस निराशा के बीच कुछ लोग अपनी धार्मिक आस्था के माध्यम से उम्मीद की किरण तलाश रहे हैं। ब्रह्माजी राव वसंतराव ने लिखा, हम सब प्रार्थना करें, हम सब जपें, हे प्रभु, भगवान श्री राम के दूत, कृपया हमें आशीर्वाद दे ताकि असंभव संभव हो जाए। यह मंत्र सरल है लेकिन बहुत शक्तिशाली है। उनके इस बयान से पता चलता है कि पेंशनर्स अब अपनी समस्या का समाधान धार्मिक आस्था में भी तलाश रहे हैं। निष्कर्ष, इस बजट से पेंशन भोगियों की उम्मीदें एक बार फिर टूट गई हैं। वे अपने अधिकारों के लिए लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन अब भी उनके हाथ निराशा ही लगी है। सरकार से उनकी मांगें और अपेक्षाएं अनसुनी रह गई हैं। पेंशन भोगियों की स्थिति में सुधार लाने के लिए सरकार को ठोस कदम उठाने की आवश्यकता है ताकि वे अपने जीवन की संध्या में आर्थिक सुरक्षा और सम्मान के साथ जी सकें। EPS 95 पेंशन, मोदी सरकार की अब घेराबंदी, EPFO पेंशनर्स की न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की मांग लेकर मंत्री को ही घेरा। EPFO पेंशनर्स ने न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये से बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग की है। केंद्रीय श्रम राज्य मंत्री शोभा करंदलाजे से मुलाकात कर पेंशनर्स ने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को जल्द लागू करने की अपील की है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO और केंद्र सरकार से पेंशन बढ़ाने की मांग करने वालों का समूह सक्रिय हो गया है। नई सरकार के गठन के साथ ही पेंशनर्स ने अपनी मांगों के लिए सक्रियता बढ़ा दी है। उनकी मुख्य मांग है कि न्यूनतम पेंशन को एक हजार रुपये से बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये किया जाए। पेंशनर्स ने केंद्रीय श्रम राज्य मंत्री शोभा करंदलाजे से मिलकर अपनी समस्याओं को रखा और निर्णय लेने की अपील की। मंत्री से मुलाकात। पेंशनर्स नेता विलास रामचंद्र गोगावाले ने बताया कि एनएसी कर्नाटक और केएसआरटीसी बीएमटीसी नेताओं ने बेंगलुरु में श्रम राज्य मंत्री से मुलाकात की और उनका सम्मान किया। इस मुलाकात में पेंशनर्स की समस्याओं को विस्तार से बताया गया और सुप्रीम कोर्ट के 4 नवंबर 2022 के निर्णय को जल्द लागू करने की मांग की गई। EPS 95 पेंशन भोगियों की समस्याएं एनएसी के राष्ट्रीय मुख्य समन्वयक रमाकांत नरगुंड, प्रदेश अध्यक्ष स्वामी और बीएमटीसी केएसआरटीसी के अध्यक्ष नानजुंडेगौड़ा ने पेंशनर्स की दयनीय स्थिति के बारे में चर्चा की।
आठ हजार पाँच सौ EPS पंचानवे पेंशन भोगियों का निधन हो चुका है और कई अन्य बिना न्याय के दुनिया छोड़ चुके हैं। आंदोलन और मांगे। एनएसी कर्नाटक उपाध्यक्ष वीर कुमार गड़द और अन्य पदाधिकारियों ने भी इस आंदोलन में हिस्सा लिया। पेंशनर्स ने श्रम मंत्री मनसुख मांडविया से मिलकर मांगों को पूरा करने के लिए उचित कदम उठाने का आग्रह किया। सीबीटी में सरकार से EPFO को उचित आदेश देने की भी अपील की गई है। इस आंदोलन ने EPS पंचानवे पेंशनर्स की न्यूनतम पेंशन बढ़ाने के संघर्ष को एक नया बढ़ावा दिया है और पेंशनर्स उम्मीद कर रहे हैं कि उनकी मांगें जल्द ही पूरी होंगी।